नमस्कार दोस्तों, इंडिया ki soch चैनल पे स्वागत है। ब्लॉक mahmundabad के rajparapur gaushala में मौजूद हैं और ठंड का जो है मौसम है, बहुत तेज़ी से ठंड बढ़ती है और देख सकते हैं कि कोविड नाइन को लेकर के जो है इस वक्त सरकार भी जो है सतर्क हो चुकी है और मास्क लगाने को बात कर रही है। लेकिन मैं बता दूं कि ये अ, जो जानवर हैं सबसे ज़्यादा इनको समस्या जो है ठंड में होती है। अभी तो फ़िलहाल मैं बता दूं कि ये बताया जा रहा है कि कोई अ, नया गौशाला है। पूरी जानकारी भैया जी से कर लेते हैं। अ, क्या नाम है भैया आपका?
अमरेश कुमार।
अ, यहाँ जो ये गौशाला है कितने दिन पहले बना हुआ था?
अरे गौशाला तीन महीने चार हो रही हैं बनते बनते।
अच्छा, सिर्फ तीन चार महीनों में अ, कितने जानवर हैं टोटल यहाँ पे लिखित में?
छिहत्तर हैं छिहत्तर।
छिहत्तर जानवर हैं।
जी।
अच्छा, ये बताइए चारा वारा की क्या व्यवस्था है?
चारा हरा गन्ना जो है कट के आता है वो खांदा जाता है और
अच्छा, और भूसा वूसा सब चोकर वगैरह?
हाँ भूसा चोकर नहीं
सिर्फ गौशाला यहाँ पे जो है बनवा दिया गया और जानवर लिखित में छिहत्तर जानवर है या फिर इससे भी मतलब कुछ फालतू जानवर नहीं है?
नहीं फालतू नहीं है।
और अभी टीन सेट की भी व्यवस्था नहीं है। मैं बता दूं आपको कि टीन सेट की यहाँ पे अभी व्यवस्था नहीं है। इतनी बढ़ती ठंड है और ये जानवर जो है इस अ, भयंकर ठंडी में जानवर जो है खुले में रहेंगे। भैया ये बताओ, अगर टीन सेट नहीं बनी तो जानवर ये सब ऐसे ही ऐसे बैठे रहते हैं, खुले में बैठे रहते हैं।
सब हाँ खुले में ऐसे ही बैठे।
और मैं आपको दिखा दूं कि एक गाय वहाँ पे जो है, अ, जो है बीमार पड़ी हुई है। यहाँ पे आइए, इधर दिखाइए। और यहाँ पे अभी लाइट और पानी वानी की व्यवस्था भैया कुछ नहीं है।
जी नहीं।
देखिए अभी इस गौशाला में ना तो पानी की कोई व्यवस्था है और ना तो जो है चारे की व्यवस्था है। चारा देखिए क्या खाते हैं बताइए, जानवर खाते क्या हैं? जबकि सबसे ज्यादा गौशाला के नाम पर सरकार पैसा खर्च कर रही है कि जानवरों को जो है अच्छी व्यवस्था मिले। अब जब सरकार इतने पैसे दे रही है तो वाकई में वो पैसा कहाँ जा रहा है? या प्राइवेट तिजोरी में जा रहा है या सरकारी तिजोरी में जा रहा है? ये, अ, ये गाय देखिए यहाँ पे पड़ी हुई है, जरा इसको हटाइए, इसको हटाइए। देखिए कि इतनी, अ, भयंकर ठंडी में ये गाय जो है इस तरीके से पड़ी हुई है यहाँ पर। और कुछ तो गाय जो है भुखमरी से ही भी मर रही है। गौशालाओं की हालत इतनी बदतर हो चुकी है। ये गाय भैया कई दिन से बीमार है?
अरे एक बीस दिन हो चुके हैं।
बीस दिन से बीमार है। डॉक्टर यहाँ का कौन है?
डॉक्टर नेहा वर्मा है रसूलाबाद की।
तो आती है कि नहीं आती है?
अब दो तीन बार आई हुई हैं।
दो तीन बार आई, बस इसकी सूचना नहीं थी कि गाय बीमार है।
अरे सूचना दे रहे हैं तो एक दिन आए थे तो इंजेक्शन लगा गए थे।
हम्म। तो ये बताइए यहाँ का प्रधान कौन है?
और चंद्रा देवी हैं।
कोई कार्यभार कौन संभालता है?
वही हैं कारभाल राम मनोहर उनके पति।
आ, मो-, फोन है, फोन है प्रधान का?
जी
आ, नंबर है, जरा फोन करिए, फोन करिए, मैं बात भी कर लेती हूँ। और ये देखिए कि गाय जो है बीमार है और डॉक्टर का अता पता कुछ नहीं है। अब डॉक्टर मैडम पता नहीं कहाँ बैठी हैं, कहाँ जो है गुन गा रही हैं, गाने गा रही हैं, लेकिन गौशाला में आखिर उनको जो, अ, तनख्वाह मिल रही है किस बात की मिल रही है? ये गौशाला देखिए कि बिल्कुल जो है अभी ना तो इसमें पानी की व्यवस्था है। और मैं बता दूं आपको कि इस गौशाला के नाम पर जो पैसा आया होगा वो चर्र से जो है निकल गया होगा खाते से, लेकिन कोई मतलब नहीं है। ये देखिए कि क्या खाते हैं भैया, ये चारा वारा तो कुछ है ही नहीं, बिल्कुल खाते क्या है ये बताओ भैया।
चारा धान का भूसा है वो डाला जाता है और जो गन्ना कट के आया था वो डाला गया है सुबह।
हाँ। बस उतने में ही जानवर सब खा लेते हैं।
तो जितना अब हमको कहेंगे उतना ही डालेंगे।
कई, कई लोग यहाँ पे देखभाल करने ये पैनल की व्यवस्था, अभी लाइट की व्यवस्था तो है नहीं यहाँ पे इधर।
तीन लोग हैं। पैनल है केवल बस।
पैनल की। और पानी वानी अगर इनको पीना हो जानवर,
पानी वानी पीना होता है तो अंजन आता है घर से।
मतलब देखिए, सोचिए, ये देखिए हमारे यूपी की सरकार जो है वादे कर रही है, कितना पैसा खर्च कर रही है इन गायों के नाम पर। आप सोचिए, एक तरीके से तो इन गायों की सुरक्षा में लगी है योगी सरकार, लेकिन वहीं प्रधान, सेक्रेटरी आदि कर्मचारी मिल करके जो है भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ा रहे हैं गौशालाओं को। अब ना यहाँ पे पानी है, पानी मैं उन अधिकारियों से पूछना चाहती हूँ कि वो पानी कितनी बार पीते हैं दिन में। अभी गौशाला में जो गाय हैं, भैया ये बताओ, पानी खाना खाते हो कितनी बार पानी पीते हैं?
अरे पानी दो तीन बार तो पिया ही जाता है। कम से
<coughs> मैं बता दूं कि मैं तो ग्राउंड रिपोर्ट में जब दिखाती हूँ आपको ऐसी हालत तो मुझे भी अफसोस होता है कि काश इन जानवरों की जो सुरक्षा में पैसा खर्च हो रहा है वाकई में बहुत ही गलत हो रहा है, क्योंकि जानवरों पर पैसा खर्च ही नहीं हो रहा है। इसमें देखिए कोई कहीं चारा नजर आ रहा है आपको, पानी नजर आ रहा है इस गौशाला में? इस गौशाला में उधर दिखा दीजिए, वहां पे <coughs> वहां दिखाइए कि पानी जो है नहीं है और ना तो है जो है चारा है। अभी बताइए, दिन में जब पानी पीना होता है इनको तो दिन में जब एक बार सिर्फ इंजन आता है तब ये गौशाला में जो जानवर हैं वो पानी पीते हैं। देखिए इसमें पानी देखिए, ये भैया कब पानी भरा गया था?
परसों।
कब? परसों। परसों से पानी तो अभी है नहीं। अगर ये जानवर पीना होगा तो पानी जब तब इंजन लाएंगे तब बांधेंगे।
हाँ तभी बने।
अरे बाप रे, प्रधान प्रधान आए कि नहीं आते हैं?
प्रधान आए थे सुबह।
फोन मिलाइए जरा प्रधान को, फोन मिलाइए, फोन मिलाइए प्रधान को। अभी टीन सेट की व्यवस्था उधर हो रही है, टीन सेट बन रहा है वहां पे। अच्छा, भूसा गोदाम बन रहा है, मतलब भूसा रखने का जगह नहीं है या फिर भूसा अभी मंगाया गया ही नहीं है? भूसा अभी नहीं मंगाया गया।
भूसा है भूसा है लेकिन रखने का यहाँ हिसाब नहीं है।
हाँ।
भूसा तो है बस।
हम्म, अच्छा। और चोकर वोकर की व्यवस्था
चोकर तो भी आया नहीं है।
अभी नहीं आया है। इस भयंकर ठंडी में इन जानवरों के साथ कितना जो है अत्याचार हो रहा है। एक तरफ तो कह रहे हैं कि किसानों की फसलों को जो है बचाने के लिए योगी सरकार जो है गौशाला बनवा रखी है और सरकार प, मतलब पैसे भी खर्च कर रही है, लेकिन इन जानवरों पे कितना पैसा खर्च हो रहा है वो तो आप साफ ही साफ देख रहे हैं। हम ग्राउंड रिपोर्ट में दिखा रहे हैं कि गायों के लिए क्या व्यवस्था है। प्रधान का नंबर मिला?
नंबर है हमारे में पैसे।
अच्छा, पैसे नहीं, मैं अपने फ़ोन से मिलाती हूँ, एक मिनट मैं बात कर लेती हूँ।
बताइए नंबर।
तिरसठ सत्तासी
तिरसठ सत्तासी।
चौदह बाईस सात।
क्या नाम है इनका?
अशोक।
अशोक।
आपके द्वारा डायल किया गया नंबर अभी व्यस्त है या इस समय उपलब्ध नहीं है।
ये अभी नंबर जो है उपलब्ध नहीं है, नहीं मिल पा रहा है।
कृपया कुछ समय पश्चात पुनः प्रयास करें।
उन्हें संपर्क करके जानकारी ले लेते कि अभी तक इस गौशाला की ऐसी हालत क्यों है। तो हम दिखा देते हैं कि योगी सरकार जो पैसे खर्च कर रही है वो गौशाला के नाम पर वो जानवरों पे नहीं लग रहा है। जानवरों के नाम पर जो है प्रधान और आदि अधिकारी मिल करके जो है भयंकर भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ा रहे हैं। गौशालाओं की हालत देख करके पता चल गया होगा। एक तरफ जो है इतनी बीमारियां फैल रही हैं और गाय देखिए वो कितने बीस दिन से करीब जो है बीमार पड़ी हुई है और कोई देखने वाला नहीं है। ये जो चारा देख रहे हैं आप, ये जो है एक इस गौशाला में जो बंधे जानवर हैं ये चारा खाते हैं। ये चारा देखिए यहाँ पर, ये बाहर पड़ा हुआ चारा जो है। और मैं आपको बता दूं कि डेढ़ सौ की क्षमता है और छियालीस जानवर सिर्फ बताए जा रहे हैं यहाँ पे हैं।